गर्मियाँ तो अब कुछ दिनों की बची हैं, तो अब सर्दियाँ आने वाली हैं। सर्दियों के लिए मैं एक खास तेल लेकर आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, जो आपके बालों को कर देगा इतना ही लंबा, इतना ही मोटा। जी हाँ फ्रेंड्स, सही सुना आपने। अगर इस तेल को हफ्ते में तीन बार लगा लेते हैं ना तो गजब के आपको result मिलेंगे। जो आप अपने हेयर फॉल की समस्या से जूझ रहे हैं ना, आपका हेयर फॉल रुक नहीं रहा है ना, तो इस तेल से आपका हेयर फॉल रुकेगा ही रुकेगा, क्योंकि ये तेल क्या करता है, आपके बालों की जड़ों में जाके काम करता है, जिससे कि आपके बालों की जड़ें जो है मजबूत हो जाती हैं, जिससे हेयर फॉल की समस्या नहीं होती है। आपके बाल इतने मजबूत हो जाते हैं कि खींचने से भी आपके बाल नहीं गिरते। हमने इस तेल को बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बनाया है और ये तेल इतना बेहतरीन है कि जब आप इसको लगाएंगे तो आपके बाल भी मेरे ही तरह लंबे, घने और मजबूत हो जाएंगे। कई बार आप पूछते हैं आप अपने बाल दिखाइए, तो मेरे बाल लंबे ही हैं, तभी मैं आप लोगों के साथ जो है वीडियो शेयर करती हूँ। पहले मैं खुद इस्तेमाल करती हूँ, फिर मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इस तेल को बनाना बहुत ही आसान है। इस तेल को किस तरीके से बनाना है उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट की आपको रेमेडी यूजफुल लगे तो लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करें। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पर चाहिए लौंग। लौंग बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं और इसमें कुछ ऐसे गुण होते हैं जो हमारे बालों के लिए, हमारे स्कैल्प के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं। तो आपको यहाँ पर 10 से 12 जो है लौंग ले लेनी है। और लौंग लेने के बाद आपको जो दूसरा ही चीज़ चाहिए वो है रोज़मेरी। अगर आपके पास मतलब फ्रेश रोज़मेरी हो तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्रेश वाली नहीं है तो आप मेरी तरह ड्राई वाली रोज़मेरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट पे इजीली मिल जाएगी ऑनलाइन। अगर आपके तरफ जो पंसारी की दुकान होती है उधर मिल जाती है तो आप उधर से भी ले सकते हैं। आपको सिर्फ एक चम्मच ही रोज़मेरी लेनी है। और उसके बाद जो खलबट्टा होता है या ओखली, आप जो भी बोलते हैं इस चीज़ को, आप उसमें इसको डाल दीजिए और थोड़ा सा क्रश कर लीजिए। बस आपको क्रश करना है। और जब थोड़ा सा क्रश हो जाए तो उसके बाद आप किसी प्लेट में इसको निकाल लीजिए। बस आपको इतना काम करना है। और उसके बाद आपको गैस की तरफ जाना है और गैस पे कोई भी बर्तन रख दीजिए जिसमें आप तेल को बना सकें और उसमें ऐड कर दीजिए कोकोनट ऑयल। अगर कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप यहाँ पर जोजोबा ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, तिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं और आप यहाँ पर जैतून का तेल जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, तिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, वैसे तो कोकोनट ऑयल सभी के घर पे मिल जाता है तो आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर लीजिए। आधे कटोरी जो है तेल ले लीजिए और उसको ऐड कर दीजिए। और उसके बाद जो हमने ये चीज़ें इंग्रेडिएंट लिए थे लौंग और रोज़मेरी, वो आप इसमें ऐड कर दीजिए। आपको लो फ्लेम पे ही इसको बनाना है, तेज़ फ्लेम पे बिल्कुल नहीं बनाना। अगर आप तेज़ फ्लेम पे बनाएंगे तो ये जल जाएगा पूरी तरीके से। तो आप कोशिश ये करिए लो फ्लेम पे इसको बनाएं और कम से कम दो से तीन, तीन चार मिनट में ये जो तेल है आपका बन के पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगने वाला है। और इस तेल की बहुत खासियत है, अगर आप इस तेल का रेगुलर तौर पे इस्तेमाल करते हैं तो डैंड्रफ की समस्या नहीं होगी और हेयर फॉल की समस्या नहीं होगी, और जो आपके बाल बढ़ नहीं रहे हैं या जो आपका हेयर ग्रोथ नहीं हो रहा है तो वो आपका इम्प्रूव होगा हेयर ग्रोथ जो है। और जो दो मुँहे बालों की जो समस्या हो रही है उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि हमने दोनों ही चीज़ें ऐसी ली हैं जो आपके बालों पे वर्क करेंगी ही करेंगी। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, सबसे अच्छी बात तो ये है। और सर्दियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि लौंग गर्म होता है तो वो आपके सर्दियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब गर्मियाँ कहाँ रहीं, अब तो बारिश का मौसम है तो सर्दियाँ भी अब जल्दी ही आ जाएंगी। तो आप इसको इजीली जो है लगा सकते हैं और आप कम समय में जो है आप अपने बालों को काफ़ी लंबा, घना और मजबूत बना सकते हैं। इस तेल को आप स्टोर करके रख सकते हैं, आप ज़्यादा भी बना सकते हैं इस तेल को। आ, पहले आप कम बनाइए, हो सकता है कि आपके बालों को सूट ना करे स्कैल्प को, तो थोड़ा सा जो है इस्तेमाल करिए। अगर आपको लगता है कि हाँ आपके बालों को फ़ायदा मिल रहा है, एक से दो बारी में आपको पता चल जाएगा, तो उसके बाद जो है आप ज़्यादा इसको बना सकते हैं। ठीक है, एकदम ज़्यादा मत बनाइए वरना वेस्ट जाएगा आपका तेल जो भी आप बनाएंगे। ठीक है, तो आप अच्छे से इसको बना लीजिए। जब यह ब्राउन हो जाए, जलाना नहीं है, ब्राउन होने लगे, लौंग अच्छे से पटक जाए, फिर उसके बाद जो है आपको गैस बंद कर देना है और इस ऑयल को जो है ठंडा होने के लिए रख देना है। आप देख सकते हैं कि मेरा तेल कितनी अच्छी से अच्छे से बन गया है। लो फ्लेम पर हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि जो हमने इसमें चीज़ें ऐड करी हैं उसके गुण जो है हमारे तेल में आ जाए। ठीक है, जब ये ठंडा हो जाए तो उसके बाद आप किसी दूसरी कटोरी में छन्नी की मदद से आप इसको छान लीजिए। आप कपड़े की मदद से भी छान सकते हैं। कपड़े की अगर जो बारीक कपड़ा होता है ना तो उससे जो है जो छोटे छोटे भी पार्टिकल्स होते हैं वो भी नहीं निकलते हैं, छन्नी से जो है निकल जाते हैं। ठीक है, तो आप छन्नी की मदद से या फिर कपड़े की मदद से जो भी जिसमें भी आपको ठीक लगे आप उससे उस तेल को छान लीजिए। अब हमें इस तेल में कुछ भी ऐड नहीं करना है। ये इतना अच्छा तेल बनकर तैयार हुआ है। ये तेल ना कोई भी लगा सकता है, छोटे बड़े बूढ़े कोई भी इस तेल का इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि ये तेल आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ठीक है, नुकसान बिल्कुल भी नहीं पहुंचाने वाला है। तो आप इसको इजीली बिना किसी डाउट के आप अपने बालों में लगा सकते हैं।
आप एक हफ़्ते लगा के तो देखिए, तीन दिन लगा के देख लीजिए। एक हफ़्ते में आप ज़ाहिर सी बात है एक या दो बार ही हेयर वॉश करते होंगे तो बस उतना ही आपको लगाना है। आपको एक हफ़्ते में result मिल जाएँगे। आपको अपने अच्छे से बालों को कॉम करना है और पूरे स्कैल्प में और पूरे बालों की लेंथ में अप्लाई करना है और उसके बाद बन बना लेना है। अगर overnight रखना है तो और अच्छी बात है, अगर overnight नहीं रखना है तो एक से दो घंटे के बाद जो है आप जो भी शैम्पू यूज़ करते हैं उससे आप अपना हेयर वॉश कर लीजिए अच्छे से फिंगर की मदद से, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और जब आपके बाल सूख जाएँगे तो आपको नेचुरल तरीके से ही बालों को सुखाना है। मैं पर्सनली खुद यूज़ करती हूँ तो इसलिए मैं आपको जो है ये रेमेडी शेयर कर रही हूँ। इसके result बहुत अच्छे हैं। अगर कम समय में आप अपने बालों को लंबा बनाना चाहते हैं तो आप इस रेमेडी का ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ये रेमेडी कम समय में आपके बालों को मज़बूत भी बनाती है और साथ ही बालों को लंबा भी करती है। और इस रेमेडी से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुँचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाए। और फ्रेंड्स, ये रेमेडी उन लोगों लोगों को ज़रूर शेयर कीजिए जो बहुत ज़्यादा परेशान है अपने बालों के झड़ने से और हेयर ग्रोथ ना होने से। अगर आप ये रेमेडी उन तक पहुंचाएँगे तो उनको हेल्प हो जाएगी अपने बालों को ग्रो करने में और बालों को झड़ने से भी बचा सकेंगे, गंजे होने से भी बचा सकेंगे। और आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. और इस रेमेडी को आप आज ही बना लीजिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव रेमेडी मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है और मैंने कोई ऐसा इंग्रेडिएंट इस्तेमाल नहीं किया है जो आपको ना मिले। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।